हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix G T twenty Pro phone में आप लोग dual app को कैसे चला सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix G T twenty Pro phone है और इस फ़ोन में अगर आपको dual app को चलाना है, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह आप लोग चलाते हो तो इन सब ऐप को जो आप लोग डुअल बना सकते हो। मतलब यहाँ पर आप, आप लोग मान लीजिए व्हाट्सएप को अगर डुअल बना दोगे तो दो व्हाट्सएप के एप्लीकेशन मिलेंगे और दोनों ही व्हाट्सएप में आप लोग अलग-अलग नंबर से जो है लॉगिन करके चला सकते हो। सेम इसी तरीके से इंस्टाग्राम, ट्विटर, सारे ही सोशल मीडिया अकाउंट को आप लोग डुअल बना सकते हो गाइस। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में dual app को चलाओगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। dual app को चलाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा कि स्पेशल फंक्शन का। तो इस स्पेशल फंक्शन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस एक्स क्लोन का। तो इस एक्स क्लोन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक कर दिए, यहाँ पर आपको ऐप्स देखने को मिलेंगे जो ऐप आप लोग डुअल बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम को डुअल बना के दिखाता हूँ गाइस। तो यहाँ पर जो ये इंस्टाग्राम का ऐप है इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही इंस्टॉलिंग का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर clone app added to home screen लिखा होगा। अभी जो है हमारा जो इंस्टाग्राम है गाइस वो डुअल हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर दो दो इंस्टाग्राम का एक है, दोनों ही ऐप में आप लोग अलग-अलग अकाउंट को लॉगिन करके चला पाओगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix G T twenty Pro phone में आप लोग dual apps को चला सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।